भारत के तीन सबसे लंबे रेलवे पुल ये पुल समुंदर पर बने हैं जो 100 साल से भी ज़्यादा पुराने हैं और कई किलोमेटर लंबे होने के कांड पानी की लहरो से कापने लगते हैं चली जानते हैं तीसरे नमबर पर रामेश्वरम का पांबन रेलवे पुल में हर 12 मिटर पर पिलर लगे हैं और 147 पिलर पर खड़ा है ये सिंगल लाइन रेलवे पुल यानि 2 किलोमेटर से भी जादा लंबा है भारत का सबसे लंबा रेलवे पुल बोगी बिल ब्रीज है ये 4.9 किलोमेटर लंबा है जिसमें सडक और रेलवे पुल दोनों साथ में बने हुए हैं इसलिए इसे बनाने में 5,900 करोड रुपे खर्च हुए क्या आपको कभी यहां जाने का मोका मिला है कमेंट भी जुरूर बताएं